आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर भगवान वाच बाबा की हमारे लिए मुख्ये शरिमत है एसरीरी होने की आत्मा विमानी होने की इसी के सुक्समसंसकार हम सत्यूग तक भी ले जाते हैं क्योंकि हम इसके बहुत सारे अभ्यास कर लेते हैं यहाँ तो ऐसरीरी होना है हमें अर्थात स्वयम को देह से न्यारे फील करना है और जैसे हम देह से स्वयम को न्यारा फील करेंगे तो हमारा चित पूरी तरह स्यांत होने लगेगा और हमें डीप साइलेंस की अनुभूती होने लगेगी तो पहले चिंतन रखना है, विज्वलाइजेशन रखना है, आत्मा की स्वरूप को देखना है फिर अभ्यास करते करते, ये डीप साइलेंस आती जाएगी हमारे चार और सन्नाटा अनुभव होने लगेगा, हमें भी और दूसरों को भी होने लगेगा जब कोई हमारे सामने आएगा, हम उसे द्रस्टी देंगे, आत्मिक द्रस्टी तो उनको भी ऐसरीरी होना सरल हो जाएगा, आत्मनुभूती हो जाएगी तो हम इस चीज के महत्व को समझें और चलते फिरते काम काज करते हुए इसकी बहुत प्रेक्टिस कर लें, बहुत प्रेक्टिस क्योंकि प्रेक्टिस से ही अनुभूती होती है कई लोग ऐसा कर लेते हैं कि अनु प्रेक्टिस की कुछ ज़्यादा अनु वह तो होता नहीं तो छोड़ देते हैं या वास इतना ही मैं आत्मा हूँ तो उससे भी कुछ ज़्यादा नहीं होगा लेकिन जैसे मैं आत्मा परमधाम से इस तन में अवतरित हुई हूँ विश्व में श्यांती स्थापित करने के लिए सब का कल्यान करने के लिए मैं आत्मा अवतरित हुई हूँ यह बहुत गुड़ फिलिंग हो जाए जैसे ये देह अलग है और मैं अलग हूँ ऐसे मैंने अनेक सरीर ली अपने 84 जन्मों की एक माला सी बना ले और देखें कभी मैं देव सरीर में थी कैसे सरीर वदलते वदलते आई हूँ अब अन्त में आ गई हूँ अब इसे छोड़ कर मुझे वापिस अपने धाम चलना है तो यह स्वदरसन चक्र हो गया पूरा यह सब प्रेक्टिस हमें बहुत करनी होती है बिना प्रेक्टिस के एसरीरी पन होगा नहीं और जो ऐसी प्रेक्टिस करते रहेंगे एसरीरी होने की तो उनको बहुत बड़ा फाइदा यह होगा कि अंत में शरीर एक सेकिन में स्वईच्छा से छोड़ेंगे जैसे रोज बार बार सरीर छोड़ने का अभ्यास कर लिया तो आखिर में संकल्प किया और आत्मा देहसे नियारी हो जाएगी दूसरा जो बाते होती हैं संसार म बहुत सारी उनका इफेक्ट नहीं होगा मन पर पास्ट भी भूलता जाएगा जो बहुत ही इंपोर्टेंट चीज है क्योंकि आजकल अगर पास्ट ज़्यादा याद रहता है या किसी सब्द ज़्यादा हर्ट कर गए और वो बार बार याद आ रहे हैं तो मनसिक रोग इस तुमको टच भी नहीं कर पाएंगे आत्मिक द्रस्टी का भी अभ्यास रखें इसे और बड़ा लाव होगा कि आत्मा के जो सातों गुण हैं वो हमारे अंदर जागरेत होने लगेंगे हमारा चित्यानत रहने लगेगा अस्यानती चाहे कितनी बड़ी हो समाप्त हो जो घरना नफरत आदी की बात है जिससे भी बहुत परिशानिया हो रही हैं समबंदों में वो समाप्त होती जाएगी हम बहुत सुखी होते जाएंगे मैं सुख स्वरूप हूँ यह नहीं हम बहुत सुखी होते जाएंगे तो जो दुखों की फीलिंग्स हैं जनम जनम कि य तो सरीर की कोई भी पीड़ा आपको परिशान नहीं करेगी, हल किसी होगी और चली जाएगी, ऐसे यंदर की शक्तियां भी बहुत बढ़ती जाएगी, निर्भैता भी आती जाएगी, आनंद भी बढ़ेगा, प्योरिटी बढ़ेगी, विकारों से वेराग भी होगा, और वि चीज रहते हैं, वो भी जलकर नस्ठ हो जाएगे, तो सबेरे सिस्याम तक एक प्लान बना ले, कि हम ये दो-चार अभ्यास सारा दिन करम करते हुए भी करते रहेंगे, तो उससे ऐसरीरीपन की स्थिति सहजी बनती जाएगी, ओब स्यांते,